हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? आई होप सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। Good morning to all the students. तो आज हम डिस्कस करेंगे 26 और 27 June 2022 के बहुत इंपॉर्टेंट current affairs. तो आप यहाँ पे दो बेस्ट इमेजेस देख रहे हो, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जो है वो जरूर देखना है।
लेकिन सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को अपने गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाएं और इसको डाउनलोड करें। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करना है। आप एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन जो है वो बाय कर सकते हैं, दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। एक बार मेरे कहने से प्राइस जरूर चेक करें, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे हम आपको बहुत सी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या क्या आपको मिलेगा? आपको मिलेंगे daily current affair. Daily current affair में दोस्तों तीन सेक्शंस होंगे, एक में डिटेल current affairs होंगे, एक में question and answer format current affairs होंगे जो कि आपको ई बुक की मदद से मिलेंगे, और एक होगा क्विज जो कि आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो। ऐसे ही वीकली सेक्शन तैयार किया गया जिसमें आपको दो पीडीएफ्स मिलेंगे, जिसमें एक डिटेल current affairs की होगी, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा, लेकिन एक क्विज होगा जो कि हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा मंथली सेक्शन। इसमें चार तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी जो कि अलग-अलग तरह से आप यूटिलाइज कर सकते हो, जैसे कि स्टडी पीडीएफ है, ये डिटेल current affairs है जिसमें आपको थ्योरेटिकल current affairs मिल जाएगा। एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में जितने भी current affairs डिटेल में मिलेंगे वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में इसमें मिल जाएंगे, तो प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हो। बेस्ट हंड्रेड current affairs भी आपको दिए जाएंगे जो कि उस महीने के बेस्ट current affairs होंगे, उसमें हंड्रेड current affairs जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको दिए जाएंगे। एक पॉकेट पीडीएफ होगी, मतलब जल्दी जल्दी में current affairs को रिवाइज करने के लिए दो लाइन में, तीन लाइन में, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज current affairs. हम बीस बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अलग-अलग पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप पर्टिकुलर किसी एग्जाम के लिए कुछ टॉपिक्स को रिवाइज करना चाहते हैं, जैसे कि आप इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज करना चाहते हैं, अवार्ड्स को रिवाइज करना चाहते हैं, तो इस पीडीएफ के थ्रू आप कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट है, बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो हम आपको तीन अलग चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, जिसमें बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड डिटेल current affairs, उसी से related question and answer format current affair आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, और बैंकिंग एंड इकोनॉमी का क्विज भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो, हर महीने हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो हमारी एप्लीकेशन के ऊपर। और अगर जितना भी current affairs अभी तक हो चुका है, जैसे मान लो आपका एग्जाम जो है वो थर्टीएथ ऑफ मे को है, तो उनतीस मई तक जितना भी current affairs हो चुका है वो सारा का सारा एक ही पीडीएफ से रिवाइज करने के लिए उसी साल का आप एग्जाम पीडीएफ का यूज कर सकते हैं। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे दिया जाएगा। इसमें आपको दो चीजें मिलेंगी, एक तो डिटेल, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन बजट और इकोनॉमिक सर्वे से बनाए जा सकते हैं।
और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का, हर यूनियन टेरिटरी का current affairs भी अलग से प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अलग अलग नहीं, सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेंगी। सिर्फ आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब करें। उसके बाद जो है वो आप टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो, वो मिलेगा आपको अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे ए एस एच वन जीरो का। लेकिन किसी भी तरह की क्वेरी है तो इस ईमेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं, इस नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।
तो स्टार्ट करते हैं 26 और 27 जून 2022 के current affairs. लेकिन उससे पहले जितने भी बच्चे यार वीडियो को देख रहे हैं वो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें। लेकिन दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें ताकि हर तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो पहला क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट में, किसको नया सीईओ बनाया गया है नीति आयोग का? तो ये क्वेश्चन तो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि नीति आयोग दोस्तों एक ऐसी बॉडी है जिसको 1 जनवरी 2015 में बनाया गया था। जो इसके चेयरमैन होते हैं वो तो प्राइम मिनिस्टर खुद होंगे, लेकिन जो इसके वाइस चेयरपर्सन है वो रिसेंटली इलेक्ट किए गए हैं, वो हैं सुमन बेरी जी। लेकिन इनके नए सीईओ कौन बनाए गए हैं? वो बनाए गए हैं परमेश्वरन अय्यर जी। तो आंसर क्या होगा इसका? सी होगा। तो जो appointment committee of the cabinet है उन्होंने ये अप्रूवल दिया है कि परमेश्वरन अय्यर जो 1981 के आईएएस ऑफिसर हैं उत्तर प्रदेश कैडर से, उनको सीईओ बनाया जाए नीति आयोग के लिए, और कितने साल के लिए बनाया जाए? दो साल के लिए उनको अपॉइंटमेंट जो है वो मिली है। क्या आपको पता है कि इससे पहले ये पोजीशन जो है वो बेसिकली किसके पास थी? इससे पहले ये पोजीशन जो है वो अमिताभ कांत जी के पास थी। किसके पास थी? अमिताभ कांत जी के पास। तो अमिताभ कांत जी 1980 बैच के आईएएस ऑफिसर, केरला कैडर से वो बिलोंग करते हैं, और नीति आयोग में उनको 2016 में सीईओ लगाया गया था, लेकिन उनका टाइम पीरियड जून 2021 तक ही था, और जून 2021 में उनको एक साल की एक्सटेंशन जो है वो मिल गई थी। अब जून 2022 में उनका टाइम पीरियड पूरा हो गया, मतलब छह साल लगातार वो एज ए नीति आयोग के सीईओ रह चुके हैं। तो परमेश्वरन अय्यर जो हैं वो वॉलंटरी रिटायरमेंट ले गए थे आईएएस सर्विस से 2009 में, उनके 17 साल सर्विस पूरे करने के बाद, और जैसे ही उन्होंने वॉलंटरी रिटायरमेंट ले ली थी इसके बाद उन्होंने वर्ल्ड बैंक के साथ काम किया है वाटर एंड सैनिटेशन स्पेशलिस्ट के तौर पे। फिर 2016 में उसको आप कह सकते हो कि सेक्रेटरी लगाया गया ministry of drinking and water and sanitation के अंदर, लेकिन 2020 में उन्होंने इस पद को छोड़ दिया था। तो अब इनको दोबारा से आप कह सकते हो भारत सरकार की तरफ से जो है वो एक रोल दिया गया है, वो है नीति आयोग के सीईओ का, और बहुत बड़ा रोल है परमेश्वरन अय्यर का। और आपने याद रखना है बाकी अपॉइंटमेंट्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। विनय कुमार सक्सेना का नाम देख रहे हो, इनको रिसेंटली लेफ्टिनेंट गवर्नर लगाया गया है दिल्ली सरकार के अंदर। और संगीता सिंह जो कि सीबीडीटी की चेयरमैन जो हैं वो लगाई गई थी टेम्परेरी तौर पे, लेकिन अब ये चेंज हो चुकी हैं, अब नई अपॉइंटमेंट जो है वो इसके अंदर आ चुकी है और हम ऑलरेडी इसको डिस्कस कर चुके हैं। और जो नए पर्सन लगाए गए हैं वो हैं नितिन जी, जो कि अपॉइंट किए गए हैं नए डायरेक्टर या आप कह सकते हो हेड ऑफ द सीबीडीटी।
इसी के साथ आते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है किसको वुमेन प्राइज मिला है फॉर फिक्शन 2022। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि वुमेन्स प्राइज जो है वो बहुत ही खास प्राइज है। आ, ये खास करके नॉवेल्स के लिए मिलता है और इसमें तीस हज़ार पाउंड की राशि भी जो है वो दी जाती है, मतलब छत्तीस हज़ार, थर्टी सिक्स थाउजेंड यूएसडी दिए जाते हैं। और इस बार ये मिला है एक अमेरिकन कैनेडियन ऑथर हैं, फिल्म मेकर भी हैं, रुथ ओजेकी जी, उनको ये खिताब दिया गया है। और ख़ास करके ये बुद्धिस्ट रिलीजन में बिलीव करती हैं, इसलिए ये यन बुद्धिस्ट प्रीस्ट भी हैं। और आप कह सकते हो कि इनको मिला है ये the book of form and emptiness book के लिए। तो याद रखोगे the book of form and emptiness book के लिए एक खिताब दिया गया है, वुमेन्स प्राइज उस किताब का नाम है। और ये पर्सन है Ruth Ozeki ji, American Canadian author हैं और इनको टोटल तीस हज़ार पाउंड की राशि मिली है। और ये ट्वेंटी सेवन्थ एनिवर्सरी जो है वुमेन प्राइज़ की मनाई जा रही है। और याद रखना है ये जो प्राइज़ है ये किसी औरत को दिया जाता है अगर उसने इंग्लिश में जो है वो कुछ लिखा है, कोई नॉवल लिखी है, लेकिन ये इररिस्पेक्टिव ऑफ हर नेशनैलिटी है, कंट्री ऑफ रेजिडेंस है, एज है या सब्जेक्ट मैटर है, लेकिन वो इंग्लिश में लिखा हुआ होना चाहिए और वो एक वुमेन को ही ये खिताब मिलता है, इसलिए इसका नाम है वुमेन्स प्राइज। और इस अवार्ड के अंदर खास करके आ, उन नॉवेल्स को प्राइज दिया जाता है जो यूके के अंदर पब्लिश हुई हों, ये बात आपने याद रखनी है। तो इसलिए आपने याद रखना है women prize for fiction. Fiction का मतलब होता है कि अपनी तरफ से उन्होंने सोच के इसको लिखा है। और बुक का नाम मैं बता चुका हूं, the book of form and emptiness, और ये बुक लिखी है रूथ ओजेकी ने, जो कि अमेरिकन कैनेडियन ऑथर हैं। इसी के बाद आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर, जो कि है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन में। लेकिन वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन करें ताकि हर तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्वेश्चन है किसने एक बुक को लिखा है जिसका नाम है Gautam Adani the man who changed India. तो सबने गौतम अदानी का नाम सुना हुआ है, फाउंडर हैं, चेयरपर्सन हैं अदानी ग्रुप के, और ये बुक लिखी है बहुत ही फेमस बिजनेस जर्नलिस्ट हैं आर एन भास्कर जी, उन्होंने लिखा है। तो आंसर क्या होगा इसका? ए होगा। तो आप यहाँ पे गौतम अदानी का चेहरा देख सकते हैं। ये बुक पब्लिश की है पेंगुइन बिजनेस इम्प्रिंट ने, जो कि पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया का ही एक पार्ट है। और इस बुक में बताया गया है कि जो गौतम अदानी के अननोन फैक्ट्स हैं वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। One of the richest man हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर और most successful first generation business leaders हैं, जिन्होंने अपनी बिजनेस कम्युनिटी को आप कह सकते हो बहुत ज़्यादा फायदा दिया है और अलग अलग तरह के क्षेत्रों में इन्होंने निवेश किया है। और ये बुक याद रखनी है, Gautam Adani the man who changed India, एक बहुत ही फेमस बिजनेस जर्नलिस्ट हैं जिनका नाम है आर एन भास्कर जी, उन्होंने इस बुक को लिखा है। इसी के बाद आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर, किसने मेंस सिंगल का टाइटल जीता है इंडोनेशिया ओपन 2022 के अंदर? तो दो टाइटल हम जिक्र करेंगे इसके अंदर, एक तो वुमेन सिंगल का और एक मेन सिंगल का।
मेन सिंगल जीता है यहाँ पे विक्टर एक्सेल्सन ने, तो याद रखोगे आंसर क्या होगा यहाँ पे बी होगा। और ये जो इंडोनेशियन ओपन 2022 है दोस्तों, ये जकार्ता के अंदर हुआ है, इंडोनेशिया में 14 से लेके 19 जून के बीच में ये खेला गया। और वुमेन सिंगल्स के अंदर ये खिताब किसने जीता है? ये जीता है ताई जू इंग ने, तो आंसर क्या होगा यहाँ पे सी होगा। और ये जो इंडोनेशिया आप कह सकते हो ये पूरा ओपन है 2022 का, ये badminton world federation world tour का एक हिस्सा है जो 2022 में हो रहा है। तो आप यहाँ पे दोनों चेहरे देख सकते हैं, विक्टर एक्सेल्सन देख सकते हो मेंस के अंदर और साथ में ताई जू इंग देख सकते हो जो कि वुमेन सिंगल का टाइटल इन्होंने जीता है। विक्टर एक्सेल्सन जो कि डेनमार्क से बिलोंग करते हैं, इन्होंने मेंस सिंगल्स के अंदर चाइना के प्लेयर को हराया और men singles world tour ranking के अंदर ये पहले नंबर पे आ चुके हैं। क्या कोई इंडियन प्लेयर भी इसके अंदर पार्टिसिपेट कर रहे थे? यस, उनका नाम है H S Prannoy. H S Prannoy जो हैं वो सेमीफाइनल तक पहुंचे थे, लेकिन चाइना के एक प्लेयर से हार गए। लेकिन इस टूर्नामेंट को जैसे ही खत्म हुआ उसके बाद देखा गया कि ये पूरे वर्ल्ड टूर की रैंकिंग के अंदर सेकंड नंबर पे आते हैं सिंगल्स के अंदर, पहले नंबर पे तो विक्टर एक्सेल्सन है। और अगर आप वुमेन की बात करोगे तो टोक्यो 2020 में सिल्वर मेडल जीतने वाली प्लेयर ताइजू इंग जो हैं, उन जो कि चाइनीज ताइपाई एरिया से बिलोंग करती हैं, उनको आ, जो है वो जीत हासिल हुई है, चाइना के प्लेयर को उन्होंने हराया है और वुमेन सिंगल टाइटल उन्होंने जीत लिया है। तो सिंपल याद रखना है, women single title Indonesian open जो कि बैडमिंटन से रिलेटेड है, इसमें ताई जू इंग ने जीता है और साथ ही साथ मेन सिंगल टाइटल जो है वो विक्टर एक्सेल्सन ने जीता है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है कौन सी कंपनी के साथ, ताकि एयरबॉर्न डिफेंस सूट जो है वो सप्लाई किए जा सकें। और ये एक बेलारूस की कंपनी है दोस्तों जिसका नाम है डिफेंस इनिशिएटिव्स। तो याद रखना है आंसर क्या होगा इसका, ए होगा। तो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जो कि डिफेंस पब्लिक सेक्टर यूनिट है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर, तो उन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया, एक एमओयू साइन किया डिफेंस इनिशिएटिव्स के साथ जो कि बेलारूस में स्थित है, ताकि हम हेलीकॉप्टर्स के लिए जो है वो एक नया डिफेंस सूट जो है वो बना सकें और उसको हम क्या कहते हैं, उसको कहते हैं हम electronic warfare suit for helicopters. और इसको हम जो है वो अलग-अलग तरह के नाम दे सकते हैं, जैसे कि इसको एडीएस भी कहा जाता है, एयरबॉर्न डिफेंस सूट भी कहा जाता है। तो ये मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को आगे बढ़ाने के लिए है, क्योंकि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जो है वो प्राइम कॉन्ट्रैक्टर के तौर पे काम करेगा और इस कंपनी की मदद से, डिफेंस इनिशिएटिव की मदद से जो है वो इस टेक्नोलॉजी को, मतलब मैन्युफैक्चरिंग, मेंटेनेंस, ये सारी चीज़ें करेगा और ये एडवांस इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सूट बनाएगा जिसको हम एडीएस सिस्टम कहते हैं, और ये हेलीकॉप्टर्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो इस एमओयू से एक फ़ायदा ये होगा कि नई बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो इंडिया के लिए बनेंगी और साथ ही साथ एमओयू जो है, जो तीनों कंपनीज जो है वो इसमें जुड़ी हुई हैं जो कि डिफेंस इनिशिएटिव्स की ही हैं, वो इंडियन एयरफोर्स हेलीकॉप्टर्स के लिए डिफेंस एयरबॉर्न सिस्टम बनाएंगी। तो इससे जो इंडियन एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर्स हैं उनको सुरक्षित किया जा सकता है। तो बेलारूस की यहाँ पे बात हो रही थी क्योंकि बेलारूस की कंपनी है, बेलारूस की जो कैपिटल है वो मिन्स्क है और इसकी करेंसी है बेलारूसियन रूबल। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर।
कौन सा ऐसा नेटवर्क और कौन सी ऐसी कंपनी है जिसने कोलैबोरेशन किया है centre for development of telematics के साथ ताकि 5G radio access network products जो हैं वो इंडिया में बनाए जा सके या 5G रिलेटेड सॉल्यूशंस जो है वो इंडिया के अंदर डेवलप किए जा सकें और मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को बूस्ट किया जा सके। और ये कंपनी है गैलोर नेटवर्क्स। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी होगा। तो आपने सबसे पहले याद रखना है ये centre for development of telematics जो कि किसके अंदर आता है, ये आता है department of telecommunication ministry of communication के अंदर। तो इन्होंने गैलोर नेटवर्क के साथ एक टाई अप किया है ताकि fifth generation based radio access network products जो है वो इंडिया में ही बना सकें। तो पार्टनरशिप आप कह सकते हो कि इस तरह से जो मेक इन इंडिया कंसेप्ट है उसको बूस्ट करेगा। तो इंडिया में हम कई 5G रिलेटेड प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करेंगे, डेवलप करेंगे और उसको लगाएंगे, जो कि एक बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव सोल्यूशन जो हो सकता है और बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव प्रोडक्ट्स का निर्माण होगा। और गलोर नेटवर्क इसमें अपनी पूरी की पूरी जो एक्सपर्टीज है वो प्रोवाइड करेगा। आप कह सकते हो अपने पूरे के पूरे कमर्शियली जितने भी 4G 5G non stand alone access है, चाहे वो स्टैंड अलोन असेस है, वो प्रोवाइड करेगा, जिससे हम 5G जो रेडियो नेटवर्क है हमारा उसको हम असेस कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा एक टाई अप किया गया है और इसमें दोनों कंपनीज या आप कह सकते हो centre for development of telematics और गैलोर नेटवर्क्स आपस में कंबाइन करके अपनी टेक्नोलॉजिकल एक्सपर्ट्स को आप कह सकते हो कंबाइन करके एक नया रास्ता ऐसा खोजेंगे जिसमें नई अपॉर्चुनिटीज जो है वो 5G रिलेटेड सॉल्यूशंस को लेके निकलेंगी। और 5G रिलेटेड प्रोडक्ट्स जो है वो इंडिया में जो है वो टेस्टिंग की परमिशन रिसेंटली दी गई है, तो अब इंडिया में भी 5G रिलेटेड प्रोडक्ट्स के टेस्टिंग जो है वो हो सकती है। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से इसी स्लाइड से आप पढ़ सकते हो। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। Who is appointed as the CEO Chief Executive Officer of India Debt Resolution Company? तो कौन नए सीईओ लगाए गए हैं आईडीआरसीएल के? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये हैं दोस्तों अविनाश कुलकर्णी। तो आंसर क्या होगा? ए होगा, अविनाश कुलकर्णी, जो कि ऑलरेडी सीईओ हैं कौन सी कंपनी के? आईआरएआरसी के। इसका मतलब है India Resurgence Asset Reconstruction Company Private Limited, और इनको तीन साल के लिए इंडिया डेट रेजोल्यूशन कंपनी का भी सीईओ जो है वो लगा दिया गया है। इससे पहले ये पोजीशन किसके पास थी? इसके पास थी मनीष मखारिया जी। तो याद रखोगे मनीष मखारिया जी जो कि जुलाई 2022 में रिटायर हो जाएंगे और ये पद फिर किसके पास चला जाएगा? अविनाश कुलकर्णी जी के पास। तो आप देख सकते हो chief executive officer of IRARC, इसका मतलब है India Resurgence Asset Reconstruction Company, Avinash Kulkarni ji India Debt Resolution Company को भी क्या करेंगे? लीड करेंगे। और इसी अपॉइंटमेंट के साथ जो ये नए एग्जीक्यूटिव्स आप कह सकते हो कि अविनाश कुलकर्णी के साथ जो काम करेंगे, ये सारे के सारे इसी काम के ऊपर लगेंगे कि जो बैड लोन्स हैं उसको किस तरह से हम बैंक से जो है वो लेके कम कर सकते हैं और national asset reconstruction company limited को प्रोवाइड कर सकते हैं। क्योंकि इंडिया डेट रेजोल्यूशन कंपनी जो है प्राइवेट सेक्टर बैंक्स का एक कोलैबोरेशन है जिसमें 51% शेयर जो है वो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स के द्वारा ही जो है, प्राइवेट सेक्टर कंपनीज के द्वारा ही कंट्रोल किया जाता है। इसमें सात मेंबर्स का एक बोर्ड होता है जो कि हेड कौन कर रहा है, दिवाकर गुप्ता जी इसको लीड कर रहे हैं। और उसका मेन मकसद यही होता है कि जो बैड लोन्स हैं जो बैंक्स के हैं वो नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी से लेके उसको किसी ना किसी तरह से ठीक करना, मतलब दोनों मिलके बैड लोन्स को क्या करते हैं, रिकवर करते हैं, उसको ठीक करते हैं। तो ये काम है इंडिया डेट रेजोल्यूशन कंपनी का, एनएआरसीएल के साथ मिलके करते हैं। लेकिन एक खास बात है कि आईडीआर आईडीआरसीएल के जो सीईओ होते हैं उनको अपॉइंट करने के लिए आरबीआई की अप्रूवल की जरूरत नहीं है, लेकिन national asset reconstruction company limited में आरबीआई की जरूरत अप्रूवल जो है वो होती है। अगला आते हैं ship borne weapon system V L S R S A M successfully flight tested. ये कौन सा मिसाइल है? मतलब ये सरफेस टू सरफेस है, सरफेस टू एयर है, एयर टू एयर है। तो सबसे पहले अगर आपको इसका मतलब पता है तो आंसर दे सकते हो। वी एल का मतलब है वर्टिकल लॉन्च, एस आर का मतलब है शॉर्ट रेंज, एस ए एम का मतलब है सरफेस टू एयर मिसाइल। तो नाम से पता लग रहा है आंसर क्या होगा इसका, बी होगा। तो 24 जून को हम इंडिया के अंदर जो है वो इसका टेस्ट करते हैं। कहाँ पे करते हैं? चांदीपुर कोस्ट में, जो कि उड़ीसा के पास है, वहाँ पे इसका टेस्ट किया जाता है। खास करके इंडियन नेवी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसकी डिप्लॉयमेंट या डेवलपमेंट जो है वो किसकी तरफ से की गई है? डीआरडीओ की तरफ से की गई है। तो ये शिप बॉर्न है, मतलब शिप से लॉन्च किया गया है, वेपन सिस्टम है, vertical launch short range surface to air missile, और इसका फ्लाइट टेस्ट जो है वो उड़ीसा कोस्ट में किया गया। तो शिप बॉर्न वेपन जो है वो वेरियस टारगेट जो हवा में चल रहे थे उसको न्यूट्रलाइज करता है और इसकी रेंज 40 किलोमीटर से लेके 50 किलोमीटर तक की है और इसका एल्टीट्यूड जो है वो अराउंड 15 किलोमीटर का है। और साथ में ये किसी भी डिवाइस को जो है वो क्या कर सकती है, ओवरटेक कर सकती है, मतलब कोई आप कह सकते हो रडार सिस्टम है उसको भी निकाल सकती है, उससे भी बच सकती है। और इसको डिज़ाइन स्पेशली किया गया है अस्त्रा मिसाइल के बलबूते पे, मतलब अस्त्रा मिसाइल को डिज़ाइन को देख के इसको तैयार किया गया है क्योंकि वो भी विजुअल रेंज के बाहर होती है और एयर टू एयर मिसाइल है लेकिन, और डीआरडीओ फैसिलिटीज़ ने इसको तैयार किया है। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। आरबीआई ने कार्ड टोकनाइजेशन की डेडलाइन जो है वो बढ़ा दी है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कार्ड ऑफ फाइल टोकनाइजेशन, जिसको सीओएफटी कह देते हैं, उसकी डेडलाइन तीन महीने के लिए दोस्तों बढ़ा दी है। पहले वो 30 जून तक जो है वो कार्ड टोकनाइजेशन कंपलसरी थी, जितने भी पेमेंट सिस्टम प्रोवाइडर थे या पेमेंट सिस्टम पार्टिसिपेंट थे, लेकिन अब वो बढ़ा के जो है वो 30 सितंबर 2022 कर दी गई है। ये तीसरी बार हुआ है कि कार्ड टोकनाइजेशन की डेडलाइन को बढ़ाया गया है। लेकिन दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि कार्ड टोकनाइजेशन एज सच होती क्या है। तो आरबीआई ने ये मैंडेट किया हुआ है कि जितने भी कस्टमर कार्ड इंफॉर्मेशन होती है उसको आपने इनक्रिप्टेड फॉर्म में रखना है। इनक्रिप्टेड फॉर्म का मतलब COFT, मतलब कार्ड ऑन फाइल टोकनाइजेशन में रखना है ताकि सिक्योर ट्रांजैक्शंस हो सकें। और COF का मतलब यही होता है कि जितना भी कार्ड होल्डर का डाटा होगा वो सारा का सारा 16 डिजिट नंबर्स में जो है वो जो रैंडम नंबर होंगे उसमें कन्वर्ट हो जाएगा, जिसको टोकन कहा जाएगा। तो अगर इसको लाइक कोई तोड़ने की कोशिश भी करेगा तो कोई मीनिंगफुल वैल्यू का कोई डाटा जो है वो नहीं निकलेगा। और इसी टोकन्स के थ्रू आप पेमेंट जो है वो कर सकते हैं और आपकी जो प्राइवेसी है वो भी सिक्योर रहेगी, आप कह सकते हो कि आपका डाटा जो है वो डिस्क्लोज नहीं होगा। यही है कार्ड टोकनाइजेशन, अब 30 सितंबर 2022 तक हो गया है। तो बस इसमें खास तौर से आपने डेट को याद रखना है। तो इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर, जो कि है पिक्चर से। रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी ने एक पॉलिसी और पोर्टल लॉन्च किया है ई ऑक्शन के लिए, ताकि कमर्शियल अर्निंग के ऊपर काम किया जा सके और नॉन फेयर रेवेन्यू के ऊपर काम किया जा सके, जो भी कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो ऑनलाइन दिए जा सकें। तो बहुत ही सिंपल है, इसको आप जस्ट स्लाइड से याद रख सकते हो कि अश्विनी वैष्णव जो कि यूनियन मिनिस्टर ऑफ रेलवे हैं, उन्होंने ई ऑक्शन पोर्टल जो है वो लॉन्च किया ताकि कमर्शियल अर्निंग के ऊपर फोकस किया जा सके। और इस लॉन्च का ये भी मतलब है कि कमर्शियल अर्निंग, लाइक आप कह सकते हो कि ऑक्शन जो है वो लाइक पार्सल वैन्स हो गई, पे एंड यूज टॉयलेट्स हो गई, अब वो स्टेशंस के ऊपर लगानी है तो उसके लिए कॉन्ट्रैक्ट्स देने हैं वो यहीं पे दिए जाएं। और आप कह सकते हो कि स्टेशन के ऊपर जो है वो कुछ भी सर्कुलेट करना है, लाइक एडवर्टाइजमेंट सर्कुलेट करनी है, एयर कंडीशन वेटिंग रूम्स बनाने हैं, क्लॉक रूम्स बनाने हैं, पार्किंग लॉट्स बनाने हैं, प्लास्टिक बोतल क्रशर्स लगाने हैं, एटीएम्स लगाने हैं। तो ये सारा अगर रेलवे की प्रॉपर्टी के ऊपर लगेगा तो एज सच फायदा जो है वो किसको होगा, रेलवे को होगा। तो उसी के लिए ये पोर्टल लॉन्च किया गया कि आप वहीं पे इन चीज़ों के लिए क्या कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। और रेलवे जो है वो इस ई प्रोक्योरमेंट सिस्टम के थ्रू जो है वो सबको कॉन्ट्रैक्ट्स या प्रोवाइड करेगा, जिसके थ्रू उनको इनकम बढ़ेगी। तो इससे इनकम जो है वो रेलवे की जरूर बढ़ेगी, एक अर्निंग का स्कोप जो है वो इंक्रीज होगा। नेक्स्ट आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर, लेकिन वीडियो को लाइक करें, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें। और टेलीग्राम ग्रुप से आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें ताकि हर तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्वेश्चन है कि कौन सी डेट को हर साल United Nation Day of Seafarer बनाया जाता है? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इतना इंपॉर्टेंट नहीं कहूँगा कि किसी भी एग्जाम में पूछा जाए, लेकिन हाँ इतनी हद तक इंपॉर्टेंट है कि आपको बैंकिंग के एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकता है, United Nation Day of Seafarer. तो ये दोस्तों हर साल मनाया जाता है, कौन से दिन आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये मनाया जाता है 25 जून को। तो इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जितने भी समुद्र में ट्रेवल करते हैं लोग या अपने काम के कारण जो है वो इधर उधर जाते हैं, चाहे वो इंडियन कोस्ट गार्ड से ही रिलेटेड क्यों ना हो, तो वो किस तरह से अपने डेली लाइफ में स्ट्रगल करते हैं, उनको सैल्यूट किया जाता है और उनकी ड्यूटीज़ कितनी सख्त हैं, कितने अलग इन्वायरमेंट में वो काम करते हैं। इसलिए इस दिन में अवेयरनेस लोगों में क्रिएट की जाती है कि उनको देख के जो है वो हमें अपनी ज़िंदगी को और मजबूत करना होगा। तो आपने याद रखना है हर साल ये दिन जो है वो 25 जून को मनाया जाता है। तो ये उन लोगों को भी ट्रिब्यूट प्रोवाइड करता है कि जिन्होंने अपनी लाइफ को रिस्क में डाल के जो है वो अपने काम जो है वो पूरे किए हैं। और 25 जून जो है वो इस बार ट्वेल्थ, आप कह सकते हो ट्वेल्थ टाइम जो है वो डे ऑफ सी फेरर बनाया जा रहा है। और एक ऑर्गेनाइजेशन इसको मनाती है आईएमओ, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, लंदन, यूनाइटेड किंगडम।
नेक्स्ट आते हैं, what is the theme of world vitiligo day 2022। इसका थीम जो है आपने बताना है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि कौन से दिन ये मनाया जाता है। ये 25 जून को ही मनाया जाता है दोस्तों हर साल, और इसका मेन मकसद यही है कि विटिलिगो के बारे में अवेयरनेस क्रिएट की जा सके, जो कि एक स्किन डिजीज़ है जिसमें आप कह सकते हो कि मेलानिन नहीं बनता और वाइट वाइट से पैचेस जो है वो बन जाते हैं। तो इसमें आप कह सकते हो कि जो लोग उनका विरोध करते हैं, उनके साथ बैठते नहीं हैं, उनसे बात नहीं करते, सोशल निगलेक्ट होता है, साइकोलॉजिकल लेवल पे उनको निगलेक्ट किया जाता है, तो जो भी ट्रॉमा उनको फील करना पड़ता है वो सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो लोगों के मन से निकालनी है। और इस दिन का मकसद यही है कि लोगों में अवेयरनेस क्रिएट की जाए कि ये इस तरह की बीमारी जो है वो बेसिकली नहीं है। और इंटरनेशनल थीम इसका क्या है, learning to live with vitiligo. तो आंसर क्या होगा इसका, ए होगा। तो आप देख सकते हो इस तरह के व्हाइट पैचेस जो हैं वो यहाँ पे बनते हैं क्योंकि मेलानिन जो है वो बॉडी में नहीं बनता, इसी को हम क्या कहते हैं, विटिलिगो। तो वर्ल्ड विटिलिगो डे 25 जून को मनाया गया। और विटिलिगो जो वर्ड है ये विटियम से आया है, विटियम का मतलब होता है ब्लेमिश या डिफेक्ट, तो उससे लिया गया है। नेक्स्ट आते हैं, तमिलनाडु का एक एडवांस मैन्युफैक्चरिंग कंक्लेव जो है वो 24 जून को हुआ। एम के स्टालिन जी ने इसका उद्घाटन किया ताकि maximum to maximum investment technology related या और भी कई इंडस्ट्रीज जो हैं वो तमिलनाडु के अंदर आ सकें। तो ये 2030 तक का लक्ष्य है तमिलनाडु स्टेट का कि हम एक ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी तक जो है वो पहुंच जाएं, जिसमें 250 मिलियन डॉलर जो है वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है वो होना चाहिए। और तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन हैं, गवर्नर जो हैं वो आर एन रवि जी हैं। नेक्स्ट आते हैं, आरबीआई एक्सटेंड्स कार्ड टोकनाइजेशन। हम ऑलरेडी इस क्वेश्चन को कर चुके हैं सिंपल वर्ड्स में। चाइना की नेवी जो है वो वर्ल्ड की largest fleet to build a naval facility in Cambodia. तो अगर सिंपल वर्ड्स में देखोगे तो चाइना की नेवी ने एक सीक्रेट, एक सीक्रेट कंबोडिया के अंदर एक नेवल फैसिलिटी जो है वो बनाई है, जिससे वो अपनी मिलिट्री एक्सपेंशन जो है वो कर रहा है फॉरेन वाटर के अंदर। तो चाइना जो है वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट नेवल फ्लीट जो है वो बनता जा रहा है, इवन यूएसए से भी बड़ा, क्योंकि चाइना के पास 350 वेसल्स हैं, लेकिन यूएसए के पास, यूएस नेवी के पास 296 शिप्स और सबमरीन्स हैं, लेकिन चाइना के पास 350 हैं। तो चाइना करंटली जो है वो एक ही फॉरेन नेवल बेस को चला रहा है, जो कि कहाँ पे है, जिबूती के अंदर है, जो कि ईस्ट अफ्रीका में आपको मिलेगा। ये दूसरा फॉरेन नेवल बेस है जो वो बना रहा है कहाँ पे, कंबोडिया के अंदर। नेक्स्ट एक नई बुक लिखी गई है, Gautam Adani the man who changed India. ये बहुत ही famous business journalist R N Bhaskar ने लिखा है। तो आरबीआई ने टोकनाइजेशन की डेट बढ़ा दी, ऑलरेडी कर चुके हैं। US Canadian author Zen Buddhist priest Ruth Ozeki ने वुमेन्स प्राइज फॉर फिक्शन जीता है, हम ऑलरेडी इस क्वेश्चन को कर चुके हैं। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर स्टालिन जी ने तमिलनाडु एडवांस्ड मैन्युफैक्चरिंग कंक्लेव जो है उसका उद्घाटन किया, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो बात है क्वेश्चन ऑफ द डे, 24 जून 2022 का क्वेश्चन क्या था, बेसिकली 25 जून 2022 का क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन था who is appointed as the new chief election commissioner of India. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। इलेक्शन कमीशन जो है वो 3 मेंबर बॉडी है और इसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं राजीव कुमार जी, और दो अदर इलेक्शन कमिश्नर में एक तो हैं अनूप चंद्र पांडे जी, एक पोजीशन जो है वो अभी भी क्या है, खाली है।
इसी के साथ आते हैं question of the day. Question of the day है किसको अपॉइंट किया गया है chairman national commission of minorities का? तो आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, मैं आपके आंसर का वेट करूंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो को लाइक करना है, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अभी के अभी। और आप हमारे हर प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे कि, अ, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, आप लिंक्डइन को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लेंगे, हमेशा खुश रहेंगे और हमेशा अपनी हेल्थ का ध्यान रखोगे। Thank you guys.